दोस्तों, आज की वीडियो में मैं तीन लाख सत्ताईस हज़ार रुपये का PF advance का फॉर्म भर रहा हूँ। अगर आपको भी नौकरी करते हुए पीएफ से Advance निकालना हो तो आप इस वीडियो को फॉलो करेंगे तो आपका भी PF advance निकल जाएगा। और अगर आपको लगे कि आपको मुझसे फॉर्म फाइल करवाना है तो आप मुझसे फॉर्म फाइल करवा सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, ये जो हम फॉर्म भर रहे हैं, ये फॉर्म भरने से पहले जिन सर का था उनका फॉर्म जो है एक बार रिजेक्ट हो चुका है और अब वो नहीं चाहते हैं कि उनका फॉर्म दोबारा रिजेक्ट हो। इसके लिए वो हमसे हेल्प ले रहे हैं, हम एज ए प्रोफेशनल इनकी हेल्प कर रहे हैं। अगर आप मेरा परिचय नहीं जानते हैं, वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले आप मेरा परिचय जान लीजिए। मेरा नाम सागर है, मैं PF Consultant हूँ। ये पीएफ का बेस्ट चैनल है। इस पे जो भी वीडियो बनाई गई है वो 100% रियल काम के ऊपर डिपेंड कर रही है। आपको ये वाला जो फॉर्म भर के दिखा रहा हूँ, ये मेरे पास एज ए वर्क आया है। अब इस वर्क को मैं कर रहा हूँ कंप्लीट, और जब ये फॉर्म सेटल हो जाएगा तो विद प्रूफ आप देख पाएंगे कि हाँ भैया, इन्होंने कहा था कि हम इतने रुपए का फॉर्म भर रहे हैं, तीन लाख सत्ताईस हज़ार रुपये का फॉर्म भर रहा हूँ। आप देखेंगे तीन लाख सत्ताईस हज़ार रुपये ही इनके पास होंगे। हम यहाँ पे किस तरह फॉर्म भर रहे हैं, मैं आपको जो बहुत बेसिक चीज़ है वो नहीं बताने वाला हूँ कि आपको कैसे खोलना है, क्या खोलना है, किधर जाना है, ये सब आप देख सकते हैं। मेंबर होम की वेबसाइट पर आपको खोलना है। आप कृपया करके उमंग ऐप से फॉर्म ना भरें, आप इस वाली वेबसाइट पे आए, यूएन नंबर पासवर्ड डाल के आप फॉर्म भरें। अगर आप फ़ोन से खोलेंगे तब भी ये वेबसाइट खुल जाएगी। आपको गूगल पे लिखना है मेंबर होम और यहाँ तीन डॉट करके आपको डेस्कटॉप मोड कर लेना है। फिर ये ऐसे फैल जाएगा वेबसाइट, और फैल जाने के बाद आप लॉगिन करोगे। लॉगिन करोगे तो कुछ इस तरह से नज़र आएगा। लॉगिन हो गया। लॉगिन हो जाने के बाद अब मैं इनकी डिटेल्स निकाल लेता हूँ। ये डिटेल्स जो है एक मिनट में देख रहा हूँ, डिटेल्स हमारे पास चाहिए ज़रूरी। ये हमने निकाल लिया डिटेल, ओके। अब हम कहाँ जाएंगे, ऑनलाइन सर्विस पे जाएंगे, क्लेम पे जाएंगे। क्लेम पे जाके हमें अकाउंट नंबर मेंशन करना है। यहाँ पे अकाउंट में अगर आपको लगे कि भाई मेरे को अकाउंट में कुछ बदलाव करना है तो आप पहले जो है आईएफएससी कोड वगैरह बदल लें, या अकाउंट नंबर जो भी सुधार करना है वो आप कर लें। सुधार हो जाए जब रिकॉर्ड में, उसके बाद ही आप यहाँ पे अपना फॉर्म फाइलिंग वगैरह के बारे में सोचें। तो अभी हमने यहाँ पे प्रोसीड कर दिया है। प्रोसीड करने के बाद हम जो है सीधे जाएंगे फॉर्म नंबर 31 पे। देखिए इस तरह से खुल गया फॉर्म 31। उसके बाद हमें आईडी दिखा रहा है, आईडी हमें सिलेक्ट कर लेनी है जिस आईडी में हमारा अभी पैसा है। हमने अपना रीज़न सेलेक्ट कर लिया है जो कि हमारा इलनेस रीज़न है। यहाँ पे मैं two seven three lakh twenty seven thousand का मैं यहाँ पे फॉर्म फाइल कर रहा हूँ। उसके बाद आपका जो भी एड्रेस हो वो आप भर सकते हैं। आपको ऐसा बिल्कुल नहीं सोचना है कि आपका एड्रेस कुछ मिस्टेक हो गई तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। एड्रेस का कोई भी इम्पोर्टेंट रोल नहीं है। आपके जो भी आधार कार्ड में हो आप वो डाल सकते हैं।
और अगला पॉइंट आपके दिमाग में आ सकता है कि क्या हमारे बैंक से, कंपनी से पूछा जाएगा? आपकी कंपनी से कुछ भी नहीं पूछा जाएगा। तो यहाँ हमने लास्ट स्टेप के अंदर आके अपना ओटीपी एंटर किया है और ओटीपी एंटर करके यहाँ पे हम अपना फॉर्म फाइलिंग के लिए एंटर कर रहे हैं। अगर वेबसाइट चल रही होगी तो ये प्रोसेस आपका दो मिनट से भी कम टाइम लगाएगा और अगर वेबसाइट नहीं चल रही होगी तो यहाँ आपका ये अटक जाएगा। तो फ़िलहाल हमारा फॉर्म फाइल हो चुका है। यहाँ पे हमने जो फॉर्म फाइल किया है इसको हम अपना मैं डाउनलोड कर रहा हूँ क्योंकि मुझे ये सेंड करना होता है जिसका हमने फॉर्म फाइल किया है उसको मैं सेंड कर दूंगा। अब आपको मैं प्रूफ दिखा रहा हूँ, देखिए तो यहाँ देखिए हमने ये फॉर्म 26 जून को लगभग तीन बजे सबमिट किया है। अभी ये सबमिट एट पोर्टल आ रहा है, ये हमारा पहला स्टेज होता है। सेकंड स्टेज में under process और थर्ड स्टेज में पास या रिजेक्ट। तो 26 जून से इस फॉर्म को कितने दिन लगे हैं यहाँ आप एक एविडेंस के तौर पे यहाँ पे देख रहे हैं, जहाँ पे इस क्लेम के सेटलमेंट होने का डेट बताया गया है और अमाउंट बताया गया है। जब ये फॉर्म पास हो गया तभी मैं आपको इन्फॉर्म कर रहा हूँ। तो अगर आपको लगा हो कि ये वीडियो से आपको हेल्प मिली है तो ज़रूर से मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए सब्सक्राइब करके, और साथ में ही अगर आपको फॉर्म फाइलिंग करवाना हो तो आप मेरे से फॉर्म भी फाइल करवा सकते हैं। मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।